Namaskar friends, online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं S B I C S P के commission रिलेटिव यहाँ पे हम बात करने वाले हैं, क्योंकि न्यू स्ट्रक्चर के हिसाब से जो है bank csp को पेमेंट करना स्टार्ट कर दिया है। तो अब हमें जो है न्यू स्ट्रक्चर के हिसाब से वर्क करना पड़ेगा। अगर हम इस चीज़ को नहीं करेंगे तो हमारा जो है 30 से 40% तक जो है commission डाउन हो सकता है। तो इस वीडियो में पूरा विस्तार पूर्वक इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि क्या है वो स्ट्रक्चर को हमें अचीव करना है। और bank का दो यहाँ पे आपको जो है पीडीएफ हम शेयर करने वाले हैं। एक जो है एक यहाँ पे आप देख ही सकते हैं 1 जुलाई 2023 को जो स्ट्रक्चर को ये लागू किया गया है, और दूसरा जो है यहाँ पे एक 5 अगस्त का नोटिफिकेशन निकल करके आया है bank द्वारा, उस चीज़ को यहाँ पे भी हम शेयर करने वाले हैं। तो पूरा विस्तार पूर्वक यहाँ पे commission से रिलेटिव यहाँ पे हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि S B I C S P से रिलेटिव या बैंकिंग से रिलेटिव कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। चलिए आते हैं वीडियो के टॉपिक पे और बात कर रहे थे S B I C S P के commission के बारे में। तो यहाँ पे जुलाई मंथ का सभी का commission क्रेडिट हो चुका है अकाउंट में, लेकिन वहाँ पे बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला क्योंकि पिछले कुछ मंथ के हिसाब से जो है उनको बहुत कम commission प्रोवाइड किया गया है। तो यहाँ पे उनका commission क्यों कम आया है और किस हिसाब से हमें वर्क करना है ताकि जो है हमारे पिछले पिछले मंथ के हिसाब से जो है commission मिल पाए, उसी के बारे में पूरा विस्तारपूर्वक हम बात करने वाले हैं आगे वीडियो में। लेकिन यहाँ पे एक नोटिफिकेशन को bank ने यहाँ पे जारी किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पीडीएफ फाइल को यहाँ पे 5 अगस्त को 2023 को यहाँ पे जारी किया गया है और यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे आज कॉलम नंबर यहाँ पे जो पॉइंट नंबर यहाँ पे जो है 3 और 4 बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि इस समय जो है पाया गया है कि बहुत सारे जो है बीसी एंड जो है csp यहाँ पे इम्प्रूव नहीं हो रहा है, क्या चीज़ में इम्प्रूव नहीं हो रहा है फाइनेंशियल एरिया में। और जो यहाँ पे प्रोडक्ट उन्होंने दिया हुआ है सोशल सिक्योरिटी सर्टिफिकेट यानी कि ट्रिपल एस एस एंड जो है P M J D Y यानी कि प्रधानमंत्री जनधन योजना। यहाँ पे पाया गया है कि जो है डी एफ एस के मॉनिटरिंग के दौरान इसको पाया गया है कि इसमें कोई भी इम्प्रूविंग नहीं आ रहा है, यानी कि कोई भी बढ़ोतरी नहीं हो रहा है। यहाँ पे फोर्थ नंबर पे दिया हुआ है फिर देयरफॉर और नीड वाज यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है कि इस चीज़ को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे जो है एवरेज बैलेंस में कुछ कंडीशन को लाया गया है bank द्वारा। यहाँ पे P M J D Y and S S को लेकर के यहाँ पे कुछ कंडीशन को यहाँ पे लाया गया है ताकि जो है आपका जो है यहाँ पे कुछ कटौती किया जाए अगर आप जो है इस पे इम्प्रूव नहीं करते हैं, यानी कि P M J J Y and P M S B Y and जो है पी एम जे डी वाई को अगर आप कोई भी बी सी चाहे वो सी एस पी हो, अगर इसको इम्प्रूव नहीं करेगा तो उसका जो है एवरेज बैलेंस का जो है कमीशन में यहाँ पे कटौती किया जाएगा। यहाँ पे पॉइंट नंबर थ्री एंड फोर में आप साफ-साफ देख सकते हैं। यहाँ पे पाँच, पाँच अगस्त 2023 को ये जो है पीडीएफ को शेयर किया गया है। तो हमें किस हिसाब से वर्क करना है, कितना टारगेट को अचीव करना है, सबसे ची-, बड़ी चीज़ वो इम्पोर्टेंट चीज़ है, तो उसके बारे में हम थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सात दो हज़ार तेईस से जो है ये commission chart लागू हो चुका है। और यहाँ पे आते हैं जिसकी बात कर रही थी अभी bank एवरेज बैलेंस कटौती की, तो यहाँ पे क्या-क्या कंडीशन रखा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एवरेज बैलेंस का यहाँ पे स्लैब दिया गया है। जैसा कि आपको ये स्लैब जो है जून मंथ से ही जो है bank शेयर कर रही थी, लेकिन जून मंथ में जो है एवरेज बैलेंस का कटौती न किया गया और न ही इंसेंटिव को प्रोवाइड किया गया, लेकिन एक जुलाई से ये जो है चार्ट जो है लागू हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चार स्लैब यहाँ पे बने हुए हैं, P M J D Y, P M J J Y and P M S B Y and P M A P Y. यहाँ पे चार जो है प्रोडक्ट यहाँ पे दे रखा है bank ने, और यहाँ पे चार पांच स्लैब यहाँ पे रखा गया है एवरेज बैलेंस कटौती के लिए। तो यहाँ पे अगर आप जो है P M J J D Y eight से लेकर के नाइन के बीच में अगर आप करते हैं और उसको मेंटेन करते हैं P M J J Y and P M S B Y, यहाँ पे कॉलम वाइज दिया हुआ है। यही चार्ट जो है जून मंथ में ही bank ने शेयर किया है। उसके बारे में पूरा डिटेल्स में हमने एक वीडियो भी बनाया था, आप जो, जो है हमारे चैनल पे जाके पीछे जून मंथ में जो भी हमने शेयर किया है उसमें आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर फर्स्ट स्लैब में अगर आप आएंगे तो सिक्सटी परसेंट तक का जो है आपका मेंटेनेंस बैलेंस फ़ी जो भी होता है इंसेंटिव उसको प्रोवाइड किया जाएगा। उसी तरह आप जो है second slab, third slab and five slab में अगर आप जो है यहाँ पे अगर आप आते हैं तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट तक आपका जो है यहाँ पे एवरेज बैलेंस commission प्रोवाइड किया जाएगा और साथ में जो है दो हज़ार तक का अलग से जो है एक्स्ट्रा इंसेंटिव भी प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ पे कुछ कंडीशन, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बहुत कम लोग आपको बताएंगे, उस चीज़ को हम यहाँ पे बता देते हैं। यहाँ पे नीचे में आप देख सकते हैं नोट में यहाँ पे लिखा हुआ है C S P shall be required to achieve target under any three of four segment. यहाँ पे चार यहाँ पे सेगमेंट दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं P M Z Y, P M J J Y, P M S B I and A P Y, ये चार सेगमेंट दिया हुआ है। अगर आपने जो है तीन सेगमेंट में अगर आपने अचीव करेंगे कोई भी कोई भी स्लैब में, या first slab, second slab, third slab या फोर्थ स्लैब, फाइव स्लैब, तीन सेगमेंट में अगर आप उस चीज़ को अचीव करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे उस हिसाब से जो है commission को प्रोवाइड किया जाएगा। सपोज that आपने अगर आप जो है P M J D Y आपने कंप्लीट कर लिया, यहाँ पे आपने सोलह के एबव अकाउंट ओपन कर लिया, P M J J Y आपने 20 से एबव कर लिया, P M S B Y 30 से एबव कर लिया, आपने जो है ए पी वाई नहीं किया, तीन ही कर लिए। तो अगर आपने तीन जो है सेगमेंट में आपने जो है अचीव कर लिया है फाइव स्लैब, तो उसके हिसाब से जो है आपको commission को प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये अभी तक जो है bank जून में, जून से ही इस स्लैब को जो है शेयर कर रही थी। यहाँ पे फाइनली जून में किसी का भी कटौती भी नहीं हुआ और ना ही किसी को इंसेंटिव प्रोवाइड किया गया। लेकिन यहाँ पे जून जुलाई मंथ से 1 जुलाई यहाँ पे 2023 से इस जो है कम चार्ट के हिसाब से commission मिलना स्टार्ट हो चुका है और बहुत सारे लोग का जो है इसके हिसाब से commission को प्रोवाइड किया गया है। उस हिसाब से उनका बहुत ज़्यादा, जिन्होंने इस स्लैब के हिसाब से अपना मेंटेन नहीं किया है, अगर कोई भी जीरो स्लैब है तो उनका 50% तक एवरेज बैलेंस का जो है bank डिडक्शन करके commission प्रोवाइड किया हुआ है। तो यहाँ पे आने वाले दिनों में इस चीज़ को हमें अचीव करना है, तभी जा कर के हम जो है हंड्रेड परसेंट जो है commission जो है एवरेज बैलेंस का हंड्रेड परसेंट commission प्रोवाइड कर सकते हैं और साथ में 2000 तक का जो है इंसेंटिव भी एक्स्ट्रा हम यहाँ पे पा सकते हैं। तो इस video में इतना है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो, थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करें, comment करें, जितना हो सके अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें, ताकि जिन लोगों का भी अगर commission कम आया है तो इस चार्ट के हिसाब से वो वर्क करें, ताकि उनका आने वाले दिनों में जो है जो भी एवरेज बैलेंस का commission कम हुआ है वो ना हो पाए। तो इस video में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक भी किया होगा और हो सके तो शेयर भी किया होगा। video में इतना ही। अगर आपको जो है commission से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप जो है इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपको क्वेश्चन का मैं आंसर दे पाऊँ। तो इस video में इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में इसी तरह के S B I C S P के कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में इसी तरह के महत्वपूर्ण अपडेट के साथ।